नमस्कार and welcome to esmartereveryday channel. जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि भारतीय डाक विभाग में एक बार फिर से 12,828 यहाँ पर वैकेंसी जारी किया गया है और मैंने आपको पिछले वीडियो में इस वैकेंसी के बारे में पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। और इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि भारतीय डाक विभाग में जो इससे पहले यानी कि लास्ट टाइम जो वैकेंसी आई थी चालीस हज़ार आठ सौ नवासी, उसमें अगर आपने अप्लाई किया था और किस कारणवश जो आपके परसेंटेज कम थे, जिस कारण यहाँ पर यहाँ पर जो है आपका चयनित नहीं हो पाए हैं, इस कारण से आपको निराश होने की आवश्यकता नहीं है। एक बार फिर आपको यहाँ पर मौका मिल रहा है जिसमें 12,828 वैकेंसी फिर से यहाँ पर जो है चालू किया गया है। और इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि इसके पिछले ईयर का कट ऑफ वगैरह की पूरी प्रॉपर जानकारी यहाँ पर जान आपको बताऊंगा। लिस्ट वन में कितना यहाँ पर कट ऑफ गया था, लिस्ट टू में कितना कट ऑफ गया था, ताकि वो सारी चीज़ें देखने के बाद इस बार जो है आप अच्छे तरीके से आप जो है जो भी सर्कल में अप्लाई करना चाहते हैं उस सर्कल के जिस भी ऑफिस में अप्लाई करना चाहते हैं उसके लिए दोस्तों आपको अच्छे से खुद ही आपको सारी चीज़ें देखना होगा और जल्दबाजी में आपको फॉर्म फिलअप गलत नहीं भरना है, ताकि दोस्तों आप जो भी सर्कल में अप्लाई करें, जिस भी ऑफिस में अप्लाई करें, ताकि उसमें सिलेक्शन जो है आपका जरूर निश्चित हो सके, ठीक है। तो इस वीडियो को फॉर्म भरने से पहले कंप्लीट देख लेना है ताकि आपके मन में इस भर्ती से जुड़ी, कट ऑफ से जुड़ी और यहाँ पर किसी प्रकार की कोई भी डाउट जो है आपके मन में ना रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी का हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले हमेशा की तरह इस चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने के साथ साथ दोस्तों नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करके रखें, क्योंकि आपको इस चैनल पर 100% ऑथेंटिक एंड जेन्युइन निकली गवर्नमेंट भर्ती के बारे में ही जानकारी दी जाती है। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं टोटल हम वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं 12,828 वैकेंसी निकाली गई है। टोटल यहाँ पर 28 अलग अलग सर्कल में वैकेंसी देखने को आपको मिलेगा। अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा वैकेंसी किसमें निकाली गई है तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी दोस्तों नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में निकाला गया है, जिसमें लैंग्वेज जो मांगा गया है आपको हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज आनी चाहिए। कैटेगरी वाइज वैकेंसी यहाँ पर देख सकते हैं जिसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में निकाला गया है। अगर आपको नहीं पता है कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में कौन कौन से यहाँ पर स्टेट आ जाते हैं तो आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें एट स्टेट आते हैं, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम और त्रिपुरा यहाँ पर आते हैं, ठीक है। तो इसमें ही सबसे ज़्यादा वैकेंसी दोस्तों यहाँ पर निकाली गई है तीन हज़ार नौ सौ ग्यारह। इसके बाद सेकंड लार्जेस्ट वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों मध्य प्रदेश में निकाला गया है, जिसमें सिर्फ जो हिंदी लैंग्वेज जो है आपको आनी चाहिए और जिसमें दो हज़ार नौ सौ बानवे यहाँ पर पोस्ट जारी किया गया है। अगर हम थर्ड की बात करें, थर्ड सबसे ज़्यादा वैकेंसी किसमें आई है तो राजस्थान में निकाला गया है चौदह सौ आठ।
और फोर्थ नंबर की बात करें तो यहाँ पर 1125 निकाला गया है झारखंड में। और फिफ्थ नंबर की बात करें तो 948 निकाला गया है उड़ीसा में। सिक्स नंबर की बात करें तो यहाँ पर 610 निकाला गया है महाराष्ट्र में। सेवेंथ नंबर की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों छत्तीसगढ़ में निकाला गया है 342। और एट्थ नंबर की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों दो सौ यहाँ पर जो है दो सौ अट्ठासी वैकेंसी निकाला गया है नॉर्थ, नॉर्थ स्टेट में ही, जिसमें मणिपुरिया और इंग्लिश लैंग्वेज वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जिनको ये मणिपुरी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज आती है। दो सौ अट्ठासी यहाँ पर वैकेंसी जारी किया गया है। और नाइन्थ नंबर की वैकेंसी 160 निकाली गई है उत्तर प्रदेश में। और टेंथ मतलब टेंथ नंबर की वैकेंसी की बात करें तो आसाम में सबसे ज़्यादा वैकेंसी यहाँ पर जो है 138 निकाली गई है। तो मैंने दोस्तों यहाँ पर सबसे ज़्यादा और सबसे कम मैंने एक टॉप टेन मैंने आपको बता दिया कि किसमें ज़्यादा वैकेंसी निकाली गई है, किसमें कम निकाली गई है। तो ये चीज़ आपको देखना होगा। और एक चीज़ और देखना होगा, आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आप अदर स्टेट में भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपको ये देखना है कि उस स्टेट में लैंग्वेज कौन सी मांगी जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर जितने भी लैंग्वेज यहाँ पर आपको हिंदी आती है तो आप अगर आप यूपी के हैं, छत्तीसगढ़ में अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन हिंदी लैंग्वेज जो है आपके टेंथ के सब्जेक्ट में भी होना चाहिए और आपको आना भी चाहिए। इसके अलावा गुजराती में आप नहीं अप्लाई कर सकते क्योंकि इसमें गुजराती लैंग्वेज मांगा हुआ है, जिसमें हिंदी हिंदी मांगा हुआ है उसमें अप्लाई कर सकते हैं, जिसको गुजराती आती है वो गुजराती लैंग्वेज वाले इसमें अप्लाई करेंगे। तो ये यहाँ पर चीज़ें आपको इस चीज़ को आपको देखना होगा। तो सबसे पहले तो ये यहाँ पर सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। इसके अलावा मैं आपको कट ऑफ बारी बारी से मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद एक्सपेक्टेड कट ऑफ की हम बात करेंगे, कितना कट ऑफ जा सकता है। मैंने सारी चीज़ें एनालाइज और रिसर्च करने के बाद ही सारा कुछ यहाँ पर आपके सामने रख रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे बिहार में जो वैकेंसी आई थी 2023 में ही यहाँ पर जो है 40,800 यहाँ पर नवासी वैकेंसी, जिसका यहाँ पर जो है फर्स्ट लिस्ट जो है यहाँ पर जारी किया गया था, जिसमें आप देख सकते हैं बच्चों के यहाँ पर जो नंबर है हंड्रेड हंड्रेड दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ऐसे आपको टेंशन नहीं लेना है। बहुत सारे बच्चे जो हैं जानबूझ के अपना नंबर जो है यहाँ पर हंड्रेड हंड्रेड लिख देते हैं, जिस कारण डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में वो जा नहीं पाते, क्योंकि यहाँ पर गलत यहाँ पर जो है एंट्री करके यहाँ पर हंड्रेड मार्क्स दे देते हैं, जिस कारण से इनका यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ना जाते हैं और वो सीट जो है खाली पड़ जाती है, जिस कारण से यहाँ पर जो है list one, list two, list three इस तरीके से यहाँ पर यहाँ पर जारी किया जाता है, ठीक है, भारतीय डाक विभाग द्वारा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों, और इस चीज़ को आपको इग्नोर करना है। ये वैसे स्टूडेंट होते हैं जो जानबूझ के यहाँ पर हंड्रेड डाल देते हैं, इनको कुछ लेना देना नहीं है फालतू की दोस्तों। यहाँ पर हंड्रेड आज तक किसी में भी किसी भी एग्जाम में किसी भी बच्चों के यहाँ पर टेंथ में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड नहीं आ सकते, ठीक है। तो ये चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा यहाँ पर हम कट ऑफ की बात करें फर्स्ट लिस्ट में जो जेन्युइन बच्चा होगा वो एक्चुअल में जो अपनी जो भी परसेंटेज है वो यहाँ पर आपको लिखता है। तो एससी का देख सकते हैं 94, इसी प्रकार से यहाँ पर 99.4 एससी का यहाँ पर देख सकते हैं, इसी प्रकार से 99.6 ये फर्स्ट कट ऑफ की लिस्ट है। तो लगभग जितना भी आप देखेंगे 95, 96, 97, 98 99 के ही आसपास यहाँ पर बच्चों के नंबर यहाँ पर दिखेंगे, 95 से कम नहीं दिखेंगे, 99 के ही ज़्यादा, सॉरी 90, 95 से भी अबव यहाँ पर कटऑफ देखने को मिलेगा। ये फर्स्ट लिस्ट की बात कर रहे हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर सेकंड लिस्ट जारी किया गया था, यानी कि फर्स्ट लिस्ट में जो बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अपीयर नहीं हुए थे, जिस कारण से यहाँ पर जो है सीटें वैकेंट पड़ गई थी और जो सीटें वैकेंट पड़ गई थी थोड़ा सा यहाँ पर कट ऑफ भी डाउन जाता है, जिस कारण से सेकंड लिस्ट यहाँ पर जारी किया गया था। तो सेकंड लिस्ट देख सकते हैं दोस्तों 98.6, इसी प्रकार से 99 है और यहाँ पर देख सकते हैं एससी कैटेगरी 98.4, एससी यहाँ पर देख सकते हैं, एसटी कैटेगरी यहाँ पर देख सकते हैं 83। कोई बच्चा बोलता है कि 83 पर नहीं होता है, 99, देखिए होता है। होता कैसे है, देखिए कुछ कुछ जो सर्कल है उस सर्कल में आपको ऑफिस यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर ऑफिस देखने को मिलेगा कि यहाँ पर जो ऑफिस के लिए आप अप्लाई करना है उसमें दोस्तों आपको अप्लाई करना है, ये चीज़ आपको देखना होगा। उस ऑफिस के लिए मान लीजिए यहाँ पर एक वैकेंसी निकाली गई है, दो वैकेंसी निकाली गई है और उसमें मात्र एक या दो बच्चे या दस बच्चे या बीस बच्चे अप्लाई करते हैं, तो उनमें भी जितना यहाँ पर जिनके भी हाईएस्ट परसेंटेज होते हैं उन्हीं का यहाँ पर नाम सिलेक्शन के लिए आता है। तो यहाँ पर दोस्तों हो सकता है कि इसमें कम बच्चे अप्लाई किए होंगे, जिस यहाँ पर देख सकते हैं जिसमें यहाँ पर डिवीजन सर्कल बता रखा और बी आर यहाँ पर बीगा बी आर ओ बी ओ यहाँ पर बता रखा है। इसी प्रकार से यहाँ पर देख सकते हैं एस टी के यहाँ पर कम बच्चे एनरोल हुए होंगे, जिस कारण से यहाँ पर 83 कट ऑफ यहाँ पर गया हुआ है। तो ये चीज़ को आपको अच्छे से समझना होगा, सारी चीज़ें समझने के बाद ही अपने परसेंट के अनुसार आपको फॉर्म फिलअप करना होगा, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें उत्तर प्रदेश का, यहाँ पर फर्स्ट लिस्ट देख सकते हैं, इसमें भी दोस्तों 95 से भी अबव 98, 97, 98 यहाँ पर कट ऑफ यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर छत्तीसगढ़ का देख सकते हैं दोस्तों, छत्तीसगढ़ में भी यहाँ पर देख सकते हैं लिस्ट वन का यहाँ पर कट ऑफ आपको देखने को यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ में ही यहाँ पर जो है सेकंड लिस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और जिसमें दोस्तों यहाँ पर जो है 81 यहाँ पर देख सकते हैं 81.5 जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं उनको दोस्तों यहाँ पर जिनके भी जितने भी परसेंटेज हैं अगर वो अप्लाई कर देते हैं इस बार तो उनका जरूर यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा। क्यों हो जाएगा कि चालीस हज़ार आठ सौ नवासी जो बच्चे हैं उसमें जो भी बच्चे यहाँ पर जो है फॉर्म वगैरह यहाँ पर जो फिलअप किए होंगे उनका दोस्तों यहाँ पर जो है वो तो हो गया, उनका तो हो गया, जितने भी इनके हाईएस्ट मार्क्स गए हैं उनका तो हो गया, लेकिन जो बच गए हैं जिनका परसेंटेज कम है और इस बार जो वैकेंसी जो यहाँ पर निकाली गई है उसमें दोस्तों उनका कम होने परसेंट कम होने के बावजूद भी इस बार जो है आशंका है कि उनका यहाँ पर सिलेक्शन जरूर निश्चित ही होगा, ठीक है। तो ये चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है, तैयार किया है। तो अगर हम बात करें, अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं और अगर आपके दसवीं में 95 प्लस से अबव है तो आप दोस्तों इसमें अप्लाई कर सकते हैं और इससे कम भी है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम ओबीसी की बात करें तो 93 के आसपास अगर आपका नंबर है तो आप अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। ये इस बार जो है आपका सिलेक्शन होने का चांस दोस्तों बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा एस सी एस टी की बात करें तो 90 से पंचानवे, पीडब्ल्यूडी की बात करें तो 80 से पचासी या इससे कम भी है तो भी दोस्तों पॉसिबिलिटी है इस बार सिलेक्शन होने की। तो इस बार दोस्तों आपको ज़रूर यहाँ पर फॉर्म फिलअप करना चाहिए, क्योंकि पिछली बार जो वैकेंसी चालीस हज़ार आठ सौ नवासी निकाली गई थी, उसमें बहुत सारे जो नाइन, यहाँ पर 95 से अबव जो भी परसेंट लाए थे उन सभी का दोस्तों लगभग हो ही जाएगा और जो बच गए जिनके कम परसेंट है इस बार जो वैकेंसी आई है उसमें भी जरूर ही उनका हो जाएगा। तो, तो इस चीज़ को भी ध्यान रखना है और आप सभी को फॉर्म अच्छे से फिलअप करना है और इससे रिलेटेड कोई भी अपडेट आता रहेगा तो आपको इस चैनल के माध्यम से आपको जो है अपडेट देता रहूंगा। तो इस चैनल को भी आपको सब्सक्राइब करके जरूर रखना है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को अपने साथियों तक जरूर शेयर कीजिएगा। इस प्रकार की ऐसी ऑथेंटिक एंड जेन्युइन अपडेट के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना चाहिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद।